भाजपा की मीटिंग चल रही थी और उस भाजपा की मीटिंग को Shivraj Singh Chouhan ले रहे थे। Shivraj Singh Chouhan की इज्जत खराब उस भरी मीटिंग में हुई और पूरे प्रदेश में उस मीटिंग की चर्चा है। आखिरकार Shivraj Singh Chouhan ऐसी कौन सी मीटिंग ले रहे थे जिसमें उनकी इज्जत खराब हो गई और इज्जत खराब करने वाले कोई छोटे मोटे नेता नहीं, दो बड़े दिग्गज नेता है। अब डिटेल में चर्चा करते हैं कि आखिरकार Shivraj Singh Chouhan की भरी मीटिंग में इज्जत खराब कैसे हुई। नमस्कार, स्वीकार कीजिएगा, मेरा नाम कृष्णपाल राठौर है और आप म्हारो मध्य प्रदेश का स्पेशल शो देख रहे हैं। बुधनी में चुनाव है और budhani chunav की एक बड़ी जिम्मेदारी Shivraj Singh Chouhan को दी गई है, क्योंकि Shivraj Singh Chouhan लंबे समय से बुधनी को जानते हैं और बुधनी ने उनको बहुत कुछ दिया है राजनीति में। तो अभी से तैयारी जो है भाजपा ने शुरू कर दी है। Shivraj Singh Chouhan बुधनी में ही मीटिंग लेने के लिए आए थे और बुधनी में जब वे मीटिंग लेने के लिए आए तो फिर उन्होंने अपने प्रत्याशी ramakant bhargv को जिताने की पूरी प्लानिंग जो है भाजपा के कार्यकर्ताओं को दी। सामने rajkumar Patel है कांग्रेस से और बताया जा रहा है कि rajkumar Patel की बुधनी में जब से एंट्री हुई है तब से और ज़्यादा सक्रिय भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हो गए हैं, क्योंकि किरार समाज से आते हैं rajkumar Patel और भाजपा ने 21 साल बाद किसी गैर किरार समाज के ramakant bhargv को चुनावी मैदान में उतारा है। rajkumar Patel एक बार विधायक भी रह चुके हैं बुधनी से, तो पूरी तरह से कमर जो है कस ली है। अब Shivraj Singh Chouhan पर आते हैं। इस मीटिंग में जो मौजूद थे सबसे पहले उनकी बात करते हैं। बीजेपी के प्रत्याशी ramakant bhargv Shivraj Singh Chouhan की मीटिंग में मौजूद थे। बीजेपी के जिला अध्यक्ष रवि मालवीय मौजूद थे इस मीटिंग में। सीहोर की प्रभारी मंत्री कृष्णा गौर भी इस मीटिंग में मौजूद थी और पूर्व मंत्री रामपाल सिंह भी इस मीटिंग में मौजूद थे। लेकिन दो बड़े दिग्गज, बुधनी के दो बड़े दिग्गज जो इस मीटिंग में मौजूद नहीं थे, वो वो थे पूर्व अध्यक्ष गुरु प्रसाद शर्मा और पूर्व विधायक राजेंद्र सिंह राजपूत। ये दोनों बुधनी में दमखम रखते हैं। पूर्व विधायक रह चुके हैं राज, राजेंद्र सिंह राजपूत और पूर्व अध्यक्ष गुरु प्रसाद शर्मा। जब ये दोनों मीटिंग में नहीं दिखे तो फिर Shivraj Singh Chouhan जो है उनकी बेइज्जती मार्केट में मानी जा रही है कि भैया ये दोनों के दोनों टिकट मांग रहे थे बुधनी से, और पहली मीटिंग अगर Shivraj Singh Chouhan ले और ये दोनों दिग्गज बुधनी के उस मीटिंग में नजर नहीं आए तो फिर ये Shivraj Singh Chouhan की बेइज्जती नहीं तो और क्या है।
दरअसल पूर्व अध्यक्ष गुरु प्रसाद शर्मा भी बुधनी विधानसभा से टिकट मांग रहे थे और पूर्व विधायक राजेंद्र सिंह राजपूत भी टिकट की मांग कर रहे थे, क्योंकि एक लंबा समय हो गया था। तो इन दोनों को उम्मीद थी कि हमको भी टिकट मिलेगा भैया बुधनी से, लेकिन टिकट मिला ramakant bhargv को। और ramakant bhargv को टिकट दिलवाने के पीछे Shivraj Singh Chouhan का हाथ माना जा रहा है। हाथ क्या माना जा रहा है, पूरा शरीर ही माना जा रहा है, क्योंकि Shivraj Singh Chouhan ने ही वो टिकट दिलवाया है। उनके पास दो ही ऑप्शन थे, या तो उनके करीबी ramakant bhargv को टिकट दिलवाए या फिर उनके बेटे। उनके बेटे को तो मिल नहीं पाया, तो फिर ramakant bhargv को उन्होंने चुना है। और ये दोनों बड़े नेता, दोनों के दोनों बड़े नेता नाराज दिखाई दे रहे हैं। मीडिया में ऐसी चर्चा आई कि भैया ये दोनों नेता मीटिंग में क्यों नहीं दिखाई दिए, और मीटिंग में नहीं दिखाई दिए तो फिर Shivraj Singh Chouhan की जो है फजीहत जो है एक हिसाब से मानी जा रही है। और बुधनी के इस चुनाव में सबसे बड़ी बात यह है कि Shivraj Singh Chouhan जब मंत्र दे रहे थे जीत का, इस मीटिंग में मंत्र दे रहे थे, तो उन्होंने एक सबसे बड़ी बात कही कि हमें ये नहीं देखना है कि सामने कौन है। Shivraj Singh Chouhan जैसा बड़ा नेता यदि सामने वाले को ध्यान में रख करके शब्दों की शुरुआत करे, सबसे पहला शब्द उनका था कि हमें ये नहीं देखना है कि सामने कौन है, हमें हमको एकजुट होकर के भारतीय जनता पार्टी को जिताना है। यानी कि सामने वाले प्रत्याशी जो कांग्रेस के प्रत्याशी है rajkumar Patel, उनको पता है कि वो कितने बड़े चेहरे हैं, कांग्रेस ने कितना बड़ा दाव खेला है राजकुमार को, rajkumar Patel को बुधनी मैदान में उतारकर। जो Shivraj Singh Chouhan के मुंह से ये निकला ले कि हमें सामने वाले को नहीं देखना है, हमें तो हमें हमारी पार्टी को देखना है और हमें एकजुट होकर के काम करना है। लेकिन एकजुटता की मंत्र वाली इस मीटिंग में ये दोनों बड़े दिग्गज नहीं पहुंचे, पूर्व विधायक भी नहीं पहुंचे जो राजेंद्र सिंह राजपूत है, और गुरु प्रसाद शर्मा जो पूर्व में अध्यक्ष रहे हैं वो भी नहीं पहुंचे। तो आप सोच सकते हैं कि बुधनी में चुनाव किस ओर जा रहा है। अब कहने वाले कह सकते हैं सभी के अपने अपने सपोर्टर हैं, लेकिन Shivraj Singh Chouhan जैसे बड़े नेता अगर ये बोल दे कि भैया सामने वाला, सामने वाले को नहीं देखना है, यानी कि सामने वाला कहीं ना कहीं जहन में है Shivraj Singh Chouhan के, और rajkumar Patel की वैल्यू को वो समझते हैं, इसलिए अभी से चुनाव की तैयारी में लग गए। खैर टिकट मिलने के बाद तो लगी जाती है पार्टियां, लेकिन पहला शब्द विरोधी के लिए भी था और वो जानते हैं Shivraj Singh Chouhan के कांग्रेस के प्रत्याशी rajkumar Patel को हम हल्के में नहीं ले सकते, अगर हल्के में लिए तो फिर दिक्कत खड़ी हो सकती है।